काली गरीब स्कूल स्टूडेंट इन जानकी अपने पती से कहती है अजी मैं ये सोच रही थी आम का सीजन है क्यों ना मैं इन आमों का आचार बना कर बेचना शुरू कर दूँ आप ही तो कहते हैं कि मैं बहुत अच्छा आचार बना लेती हूँ वैसे भी अब अपनी बिटिया आठवी में चली जाएगी और फिर तो मचार के मसाले कैसे पीशोगी अजी ये छोटी मोटी चोटे तो लगती रहती है खल को अपनी पारवती बिटिया पढ़ लेकर बड़ा अफसर बन जाएगी तब थोड़ी न मुझे ये सब करना पड़ेगा फिर तो ठाट से रानी बन कर रहूंगी मैं जानकी चानती थी कि एक दिन उसकी बिटी अपने रंग रूप से नहीं बलकि अपनी काबिलियत से अपनी पहचान बनाएगी और अपने गाउं का नाम रोशन करेगी आज जो लोग उसका मजा कुड़ा रहे हैं कल को उस पर गर्व करेंगे इधर पारवती स्कूल से जुमते पर से पता नहीं तेरी मा को क्या फिर्टूर चड़ा है कि तुझे पढ़ा लिखा कर कलेक्टरी कराने की और इधर बेटी को देखो कैसे नाचगाने में लगी है और यह कोई टाइम है तेरे घर जाने का शाम होने को है कि तेरी मा चोरी छुपे तुसे जाड़ू पोशा का काम तो नहीं करवाने लगी नहीं नहीं काकी वो आज स्कूल में एक्स्टर क्लासिस थी इसलिए देर हो गई अरे तेरी मा के अकल पे तो जैसे मिट्टी पढ़ गई है जो जवान बेटी को पूरे दिन घर से बाहर दूर धूप में लड़कों की तरह कपड़े पहना कर ललतो के अपने पर ख़ल्दी का लेप लगाया कर यह थी काला साप और जलनी से तेरे हात पी पिले हो जाए इतना बोलकर कांगी वहां से जाती है और पार्वति अधास मन से घर आ जाती है और अपनी मा झालता है मा, तो हमेशा मुझे पढ़ने क्यों ही क्यों कहती है, तु मेरे गोरा होने के लिए भी कुछ नहीं करती, रोज स्कूल में सब मुझे काली माई काली माई कहके चुड़ाते हैं, कोई मेरे डांस का मज़ा कुड़ाता है, तो कोई पढ़ाई का, आज पता है स्कूल में क्या लो आ गई ये काली माई मैंने पहले ही कहा था ये एक नम्मर के धेट है धेट क्या हुआ तुम सब मुझे ऐसे क्यों देख रही हो और ये सब क्या मूल रही हो तुझे हर रोज हम सब इतना परिशान करती है और कल तो हम सब ने तुम्हारे को जाद ही मजाक उड़ा दिया था तो आज हम सब को लग रहा था कि तुम आज स्कूल नहीं आओगी पर मुझे अच्छे से पता था कि तुम जरूर आओगी क्योंकि तुम्हारे अंदर तो सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की कोई चीज़ी नहीं है और इसे बात पर मेरी सबसे शर्ट लगी थी और देखो मैं जीत गई वाओ ऐसा होता है मा मेरे साथ मैं अब से स्कूल नहीं जाओंगी अच्छा तुम्हें स्कूल नहीं जाना है तो मत जाना अब रोना बन कर और मेरे साथ आचार बनाने में मेरी मदद कर फिर मुझे बेचने भी जाना है फिर दोनों मा बेटी मिलकर आचार बनाने लगती है और उसे अच्छे से सुखा कर अगले दिन उसे बेचने बाजार में जाती है इतना सारा काम करके पार्वती बहुत ज़्यादा थक जाती है मा मैं तो आज बहुत थक गई हूँ इतना तो सहना ही पड़ेगा न बेटा आचार नहीं बेचेंगे तो पैसे कहां से लाएंगे चल बेचने चलती है पार्वती अपनी मा के साथ दिन भर गाउं गाउं जाकर घूमती रहती है पर कोई आचार नहीं खरिता शाम को जब जानकी घर आ रही थी तबी एक सिठाने अपनी बड़ी सी गाड़ी से जा रही होती है और जानकी को देखकर अपनी गाड़ी रोक लेती है अरे ओचान की कैसी हो और यह आचार का बिजनस कबसे स्टार्ट कर दिया तुमने वैसे आचार मुझे भी बहुत पसंद है चल अब तुम मिली गई है तो चल मैं ही तेरी कमाई कर आदेती हूँ चल अब एक किलो आचार मुझे भी दे दे सिठानी उसे आचार के पैसे देकर वहां से चली जाती है ये सब देखकर पारवती कहती है मा तुम दिन बर कितने मेनत करती हो और ये भी एक तुम्हारी तरह ही औरत है पर कितने ठाट है इसके ये तो बहुत पैसे वाली है और इसके पास तो बड़ी गाड़ी भी है पर मा ये सिठानी आपको कैसे जानती है क्योंकि ये इस गाउं के कलेक्टर साहिबा है इसने इसके लिए कड़ी महनत से पढ़ाई की है मैं और ये सिठानी एक साथी स्कूल में पढ़ा करते थे पर मैं आगे ना पढ़ सकी और इसने कड़ी महने तरे पढ़ाई की अब देख मेरी हालत एक ये है इसके पास सब कुछ है और एक मैं हूँ मेरे पास कुछ नहीं अब फैसला तुझे करना है तुझे सिठानी बनना है क्या फिर अचार बेचने वाली जान की तभी पार्वती की स्कूल की एक लड़की शोनाली छुपकर दोनों मा बेटी की बाते सुन लेती है पार्वती पढ़ाई में बहुत अच्छी थी और हमेशा फर्स्ट आती थी पार्वती की स्कूल ना आने से शोनाली बहुत ज़्यादा खुश थी पर ये बात सुनकर वो डर जाती है और जान बुझकर पार्वती को टक्कर मारते हुए वहाँ से चली जाती है और पार्वती वही गिर जाती है जान की पार्वती को लेकर घर आती है और उसके हाथों की अच्छे से सिकाई करती है बहुत गहरी मौचाई है अब तो कुछ दिन घर पर ये आराम कर नहीं माँ ये छोटी मोटी रुकावटी तो रोज आएंगी वैसे भी अब मेरे एक्जाम होने वाला है मैं अब हर रोज स्कूल जाऊंगी और मल लगा कर पढ़ाई करूंगी और पढ़ लिकर मैं भी बड़ी अफसर बनूंगी फिर अपने पास भी सब कुछ होगा माँ पार्वती अगले दिन स्कूल जाती है और फर्स्ट बैंच पर जाकर बैट जाती है तभी क्लास में एक नई टीचर आती है और पार्वती को देख कर कहती है इतने मैले फटे कपड़ों में वो भी इतनी गंदी शकली के साथ तुम किसे पूछ कर आगे बैठी हो तुम्हें देखकर ही मेरा पढ़ाने का सारा मूड ही खराब हो गया मनुस कहीं की जाओ और जाकर पीछे बैठो पर टीचर पीछे से मुझे कोछ सुनाई नहीं देता अगर मैं पीछे से कैसे पढ़ूंगी वो सम मैं नहीं जानती बस तुम अपसे पीछे बैठने की आदर डाल लो शोनाली अपने क्लास में सबसे सुन्दर थी उसे देखकर टीचर कहती है शोनाली तुम आगे आजाओ बेटा और अपसे तुम हमेशा आगे ही बैठोगी ठीक है? तभी क्लास में प्रिंसिपल मैम आती है और बोलती है हमारा स्कूल एक बहुत बड़ी डांस कॉमबटीशन में हिस्सा लेने वाला है बच्चो इसमें शहर के बहुत बड़े बड़े स्कूल के बच्चे भाग ले रहे हैं पर मैं चाहती हूँ कि इस कॉमबटीशन में हमारे स्कूल ही जीते और जो बच्चा इस बार ये ट्रॉफी जीतेगा उसकी पूरी पड़ाई स्कूल फ्री में करवाएगा ये कॉमबटीशन मुझे ही जीतना है चाहिए कुछ भी हो हाँ मैम, मैं मैं इस कॉमबटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ मेरा नाम भी लिख लीजिए तुम चुप करो शुनाली हमारे क्लास से उस कॉमबटीशन के लिए जाएगी और मुझे पूरा यकीन है शुनाली ही ट्रॉफी जीतेगी पर मैम, आपको नहीं पता मुझे डांस का बहुत ही जादा शौक है मैम, मेरा यकीन करिए मैं अपने स्कूल के लिए मैडल लाऊंगी पार्वती, गेट आउट ओफ मैं क्लास राइट नाउ पार्वती रोते रोते क्लास से बाहर आ जाती है पार्वती रोते हुए वहाँ से घर चली जाती है और रोते रोते एक पेड़ के पास डांस करने लगती है अगर रंग सुन्दर ना हो तो कितना भी कुछ कर लो, कुछ नहीं होने वाला तब ही वहाँ से गुजर रही प्रिंसिपल मैम की नजर पार्वती पर पढ़ती है मैम उसे अपने पास बुलाती है और कहती है ये तो हमारे स्कूल का युनिफॉर्म है इतनी अच्छी क्लासिक नित्ते वाउ, सुपब तुम कल ही अपने क्लास टीचर के साथ मुझसे मिलो अगले दिन प्रिंसिपल मैम क्लास टीचर के साथ पारवती को अपने कैबिन में बुलाती है आपके क्लास में इतनी होनहार बच्ची है फिर भे आपने इसका नाम मुझे रेकेमेंट नहीं किया मैं जान सकती हूँ क्यों क्या ये वो आपको जब बच्चों की परक्षे नहीं है तो ये क्या कर रही है आप इस स्कूल में हमारे स्कूल को आप ज़े जटीचरों की कोई अविशक्ता नहीं है नहीं नहीं मैम ऐसा मत कहिए वो क्या है ना कि मैम मेरे नाम आपको देना चाहती थी पर दो दिन पहले ही मेरे हाथ तुमें मोच आ गई थी इस बचे से उन्होंने मेरा नाम आपको रिकमेंड नहीं किया मोच में भी तुम इतना अच्छा डांस कर लेती हूं अमेजिंग अब मुझे पक्का यकीन हो गया है कि ट्रोफी तुम ही जीतोगी ऑफि एक बात मेरी समझ में आ गई सुन्दरता रंग रूप से नहीं बलकि दिल से होता है अब देखना मैं कैसे तुमें इस कॉमबर्टीशन में जाने के लिए तयार करती हूं ये ट्रोफी तो तुम ही जीतोगी उस दिन से टीचर पार्वती की बहुत मदद करती है वो उसके ड पार्वती की स्कूल की फीज माफ हो जाती है और इसकूल में जो बच्चे पार्वती के काले रंग का मजाग उड़ाते थे अब उन सब को शर्मिंगी से शेड़ नीचा हो जाता है पार्वती पढ़ लिखकर एक बहुत बड़ी अफसर बनती है और आगे चलकर अपने आउ में एंजल नाम की बहुत सुंदर लड़की रहती थी वह बहुती दयालू तथा विनर्म स्वभाव की थी एंजल की मा को गुजरे कई साल हो गए जिसकी वज़े से एंजल के पिता एंजल की देखमाल के लिए जान की नाम की महिला से दूसरी शादी कर ले जान की पर दुखों का पहार तूट पड़ा जान की आते ही एंजल पर अत्याचार करना शुरू कर देती है एक दिन का जल अपनी मा से कह रही थी मा एंजल दीदी कितनी सुंदर है और उसके कपड़े कितने सुंदर है एकदम राजकुमारी की तरह मा मुझे भी एंजल दीदी की चाहिए ताकि मैं भी उसे पहन कर राजकुमारी से दिख सकूँ चिपकर कोई रूप की रानी नहीं है वो बस अच्छा पहनी है इसले सुंदर दिख रही है तो चिंता बत कर बहुती जल्डी ये सब कुछ तुम्हारा ही होने वाला है बेटी तब ही वहां एंजल आ जाती ह काजल तुम्हें मेरी फ्रोग पसंद है ना चलो मैं तुम्हें अपने फ्रोग दिखाती हूं और तुम्हें उन में से जो पसंद आए उसी तुम अपने लिए रख लेना कहीं नहीं जाएगी मेरी बेटी और तू जाकर अपना काम कर और ये कुछ समान की लिस्ट है जाकर बाजार जाकर लेया बड़ी आए मेरे बेटी को फ्रोग देने वाली अब जा जल्दी एंजल समाल लेने के लिए बाजार चली जाती है बाजार थोड़ी ही दूर था बीच में एक नदी पढ़ती थी एंजल जैसी ही नदी के पास पहुंचती है उसे नदी में कोई मदद के लिए पुकारता हुआ दिखता है लगता है कोई नदी में डूब रहा है मुझे कैसी भी करके उसकी जान बचाने होगी एंजल को तैरना आता था इसलिए वो बिना सोचे समझे पानी में कूच जाती है और राजकुमार को बचा कर किनारे के पास ले आती है थोड़ी देर क लिए बाद राजकुमार को होश आ जाता है में जन बचाने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया अगर आप आज ना होते तो ना जाने क्या हो जाता जब तैरने नहीं आता तो नदी में जाती ही क्यों हो मरने का जादे ही शुक चड़ा है अरे नहीं नहीं मरने से तो मुझे बहुत डर लगता है मैं तो आपको बताना ही भूल गया मैं खुद नदी में नहीं आया पहार से मेरा पैर फिसल गया था और मैं वहां से गिरकर नदी में बहने लगा वैसे अच्छा ही हुआ इसी बहाने आपसे मुलाकात तो हुई बस बस ज्यादा बाते बनाने की जरूरत है तुम अब बिल्कुल ठीक हो और अपने घर जा सकते हो मुझे भी देरी हो रही है मैं जा रही हूं अरे सुनो तो सई लेकिन एंजल राजकुमार की एक नहीं सुनती और वहां से चली जाती है राजकुमार जब अपने आसपास देखता है तब उसे एंजल का कान का जुम लग जाता है जिससे गुस्सा होकर जानकी उसे बहुत खरी खुटी सुनाती है सुबह की गई हुई महरानी अब आई है पता नहीं आखिर कहां रंग्रल्या मना रही थी आने दो आज उसे तब ही उधर से एंजल समान लिये आती है कहा थी इतनी देर से देखो एंजल अब ये सब बिल्कुल नहीं चलेगा तुम्हें अगर इस घर में रहना है तो तुम्हें हमारी सारी बात माननी होगी समझ गई ठीक है मा जैसा आपको हो इतना बोलकर एंजल अपने कमरे में जाने लगती है उधर कहां जा रही है महरानी अपने कमरे में मा कोई काम हो तो आप महराने वाले ठाट बाट छोड़ दे और ये ले ये पहन और अपना ये फ्रोक ले जाकर मेरी बेटी को दे दे समझी तु अब इस घर की सरफ नौकरानी है नौकरानी याद कर ले इस बात को एंजल रोते हुए फटे पुराने कपड़े पहन कर गुशाला में चली जाती है काजल के दिल में एंजल के लिए बहुत हमदर्दी होती है लेकिन वो अपनी मा के ड़र से एंजल से ज़्यादा बात नहीं करती है ऐसे ही दो दिन बीच जाता है एक दिन रात में काजल चुपके से एंजल के पास चाती है दिदी इजे लोग खाना मा भी सो रही है आप जल्दी से ये खाना खालो मुझे अभी भूक नहीं है काजल तुम ये ले जाओ मैं जानती हूँ दिदी आपने दो दिनों से कुछ नहीं खाया प्लीस मेरी लिए खालो और किसी भी चीज की जरूर हो तो मुझे जरूर बतान ऐसी कोई बात नहीं है काजल मैं यहां खुश हूँ इन से मंगायों को देखो यह से मेरा बहुत ख्याल रखती है और यह से मेरे साथ कितने खुश है अब तुम जाओ मैं ठीक हूँ ठीक है दीदी अपना ख्याल रखना उसी रात एंजल रोते हुए मा को बहुत याद करती मां आप मुझे छोड़कर क्यों चले गई, मुझे आपकी बहुत याद आ रही है मां एंजल रोही रही थी तब यह वहाँ एक लालपरी आती है और बूलती है एंजल बिटी तुम क्यों रो रही हो? तब एंजल अपनी सारी बाते उस लालपरी को बताती है एंजल तुम चिंता मत करो बहुत जल्दी एक राजकुमार तुम्हें यहां से ले जाएगा और तुम्हारी सारी मुश्किले बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगी मेरा आशिरवाद सदैव तुम्हारे साथ है हमेशा खुश रहना इतना बोलकर वो परी वहाँ से चली जाती है इधर राजकुमार अपने राज्ये में आ जाता है लेकिन वो एंजल को नहीं भूल पाता उनके आखों के सामने बार बार एंजल का हे चहरा आ रहा था उन्होंने एंजल को ढूरने की बहुत कोशिश की लेकिन उन्हें एंजल कहीं नहीं मिली ओ प्यारी लड़की कहा हो तुम आखिर मैं तुम्हें कहा डूंडू तब ये राजकुमार के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो अपनी मा से कहता है मा दो दिन बाद मेरा पच्चिसवा जनम दिन है मैं चाता हूँ मेरा जनम दिन समारो बहुती अच्छे तरीके से मना जाए और उसमें गाउं के सभी लड़कियों को बुलाए जाए पर अभी इतना बड़ा समारो करने की आविशक्ता क्या है राजकुमार फिर राजकुमार अपनी मा को सारी बात बताता है अच्छा मेरे बेटे को कोई लड़की पसंद आ गई है और उसे उसका नाम नहीं पता इसलिए तुम सारी लड़कियों को समारो में बुलाना चाहते हो ठेक है तुम्हारी पसंदी हमारी पसंद है मा आप कितनी प्यारी हो मेरे बिना कही सब को समझ जाती हो मा वै जुम्केवाई लड़की तो आएगी न जरूर आएगी बेटे और फिर महारानी अपने सिपाही से बोलकर पूरे गाओं में घुषना करवा देती है सुनो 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 सभी गाओं वासियो ध्यान से सुनो कल गाउं के सभी लड़कियों को साही महल में राजकुमार के 25 जनम दिन में आवंत्रित किया जाता है जिसमें सभी युवा लड़कियों को आना निवार्य है सभी लोग जरूर आए मा आपको पता है शाही महल में समारों का आयोजन हुआ है और महरानी ने सभी लड़ियों को महल में बुलाया है जरूर महरानी राजकुमार के लिए राजकुमारी ढून रही है तू चिंता मत कर बेटी उस समारों में सबसे ज़्यादा तू ही चमकेगी और राजकुमार तुझे ही पसंद करेंगे एंजल भी वही खड़ी उनकी बाते सुन रही थी मा क्या मैं भी इस समारों में आपके साथ चल सकती हूँ मा मैं बहुत दिनों से घिर से बाहर नहीं गई कृपय मुझे भी अपने साथ ले चलो हालत देखिए अपनी कैसी भिकारी की तरह लग रही है तुमें अपने साथ ले चाकर अपनी बेज़ती थोड़ी न करवानी है और वैसे भी राजकुमार को अपनी राजकुमारी चाहिए कोई नोकरानी नहीं समझी मा प्लीज दीदी को भी ले चलो न चुपकर पता ने क्या पटी पड़ा दिया इस कलमुही ने तुझे और तू कलमुही जा और जाकर अपना काम कर काजल बेटा आ मैं तेरे चहरे पर हल्दी का ये अप्टन लगा दू शाही महल में जाने के लिए काजल बहुत अच्छे से तयार होती है और उस दिन एंजल वाला ही सुंदर फ्रोक पहनती है जिस फ्रोक में राजकुमार ने एंजल को पहली बार देखा था मा देखो तो मैं कैसी लग रही हूँ बिल्कुल राजकुमारी की तरह लग रही है मेरी बेटी तुम्हें किसी की नजर ना लगे देखना राजकुमार तुम्हें ही पसंद करेंगी मैं भी यही चाती हूँ मा अब जल्दी चलू मा वर्ना देर हो जाएगी वे लोग एंजल को घर में अकेला छोड़ कर समारों के लिए निकल जाते हैं राजकुमार नजरे गड़ाए दरवाजी के तरफ देखता रहता है कि आखिर कब वो जुमके वाली लड़की उसे दिखी लेकिन राजकुमार को निराशा ही हाथ लगती है उदास मन से राजकुमार केक काटने वाला था तभी उसकी नजर काजल पर पड़ी ये फ्रोक तो उसी जुमके वाई लड़की का है लेकिन ये लड़की तो कोई और है जुमके वाई लड़की आखिर क्यों नहीं आई राजकुमार काजल की और बढ़ता है मा देखो राजकुमार मेरी तरफ ही आ रहे है लगता है उन्हें मैं पसंद आ गई हूँ क्या ये फ्रोक आपका है हाँ ये मेरे ही फ्रोक है मला ऐसे सवाल कौन पूछता है माफ करना दरहसल मैं एक जुमके वाई लड़की की तलास कर रहा हूँ यह देखिए क्या ये जुमका आपका है शेदी जुमके मेरी बेहन अरे हाँ हा राजकुमार ये जुमके मेरी ही बेटी का है नहीं राजकुमार मेरी मा जुट बोल रही है ये जुमका मेरी मेरी बेहन एंजल का है और ये फ्रोक भी उसी का है क्या फिर आप लोगों ने मुझे जुट क्यों कहा और कहा है आपकी बेहन वह इस सबा में क्यों नहीं आई किर्पिया मुझे आप उस लड़की के पास ले चलिए फिर राजकुमार काजल के साथ गोशाला में आते हैं मुझे माफ करतू मेरी बेहन अपने आंकार में मैंने और मेरी माने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है राजकुमार आपसे बहुत प्रेम करते हैं एंजल दीदी एंजल तो आपका नाम एंजल है मैंने आपको कहा कहा नहीं ढूंडा लेकिन भगवार का सुक्र है क्या मुझे मिल गई क्या आप मुझसे साधी करोगी हाँ राजकुमार और फिर बड़े ही धोम धाम से एंजल और राजकुमार की शाधी हो जाती है और फिर सबी खुशी खुशी रहने लगते हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये कहानी मुझे कॉमेंट करके जरूर बताए और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हाँ दोस्तों अगर आपने अब तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबा कर अभी कर ले तो मिलती हूँ आप से फिर किसी नई कहाने के साथ तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखे बाई बाई दोस्तों